साथियों, पिछले वीडियो में हमने सीखा था कि हम कोई भी पैटर्न किस प्रकार बनाएंगे, जिसका कॉन्सेप्ट हमने आपको बताया था कि हम कोई भी पैटर्न कैसे तैयार करेंगे, और हमने दो तीन पैटर्न भी बना के देखे थे। इसी प्रकार और भी कई टाइप्स के पैटर्न होते हैं जिनको हम बनाना सीखेंगे। इस वीडियो में आपने कोशिश करी होगी, आपने बना के भी देखे होंगे। मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि आप प्रैक्टिस करके ज़रूर देखिएगा। यदि नहीं बने हैं तो इस वीडियो से आप वो चीज़ देख सकते हैं कि हम बाकी के ये पैटर्न किस प्रकार बनाएंगे। तो इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer Gyan Guruji चैनल। तो चलिए सीख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए, लास्ट वीडियो में हमने आपको स्टार के दो पैटर्न बताए थे। एक तो हमने राइट ट्रायंगल बताया था और एक हमने राइट डाउन ट्रायंगल बताया था, है ना, उसका हमने रिवर्स बताया था। अभी जैसे हमने पिरामिड बनाना है या फिर रिवर्स पिरामिड बनाना है, लेफ्ट ट्रायंगल या लेफ्ट डाउन ट्रायंगल, तो ये सारे आप बिल्कुल आसानी से बना सकते हैं। उसी प्रकार हमने सिर्फ इनका थोड़ा सा कॉन्सेप्ट ध्यान में रखना है। अभी जैसे यहाँ पे हम बनाते हैं लेफ्ट ट्रायंगल्स, है ना, राइट हमने बनाया था, लेफ्ट बनाते हैं तो यहाँ पे देखो आपको एक ट्रायंगल नजर आ रहा है लेफ्ट ट्रायंगल के अंदर। यहाँ पे एक नहीं दो ट्रायंगल है। यहाँ पे एक हमारा ब्लैंक ट्रायंगल आ गया। इसके अंदर हमने क्या किया, जैसे हमने लूप चलाया तो यहाँ से पांच स्पेस हमने डाले और सेकंड ट्रायंगल पे एक स्टार आ गया। फिर हमने यहाँ पे चार स्पेस डाले और दो उसके आ गए। फिर हमने तीन स्पेस डाले, तीन उसके आ गए, है ना। तो पहले यहाँ पे जो हमारा राइट से जो ट्रायंगल होगा इसको हमने स्पेस डालना पड़ेगा और यहाँ पे स्टार लगाना पड़ेगा। तो सिंपल तरीके से हमने क्या करना है, यहाँ पे जो स्पेस लगाने हैं उसके लिए हम ये वाला पैरामीटर यूज़ करते हैं। जहाँ हमने स्टार प्रिंट करे हैं उसकी जगह हम स्पेस प्रिंट कर देंगे और स्पेस के बाद हमारे स्टार आ जाए तब हम ये प्रिंट कर देंगे, है ना। डायरेक्ट इसको प्रिंट कर देंगे तो ये लेफ्ट ट्रायंगल नहीं बनेगा। तो हमने राइट ट्रायंगल बनाया था, किस प्रकार बनाया था पहले हम लिख के देखते हैं। मैं यहाँ पे करता हूँ एन इक्वल टू फाइव, मैंने यहाँ पे ले लिया और करते हैं सबसे पहले हम फोर आई इन रेंज। ध्यान में आ रहा है हमने इसी प्रकार लिखा था आई इन रेंज और हमने कर दिया यहाँ पे एन। और फिर हमने इसके अंदर एक और लूप चलाया था, हमने किया था फोर जे इन रेंज और इसके अंदर मैंने प्रिंट कराया था आई और एन को, जिससे क्या हुआ था ये रिवर्स ट्रायंगल बन गया था, हमारा उल्टा ट्रायंगल बन गया था, राइट। तो एक बार मैं यहाँ पे उल्टा ट्रायंगल बना के दिखाता हूँ, करता हूँ मैं प्रिंट, और प्रिंट के अंदर हम कर लेते हैं स्टार को प्रिंट और स्पेस के लिए एंड इक्वल टू क्लियर। और जो पहला लूप था हमारा उसके लिए मैंने कराया था प्रिंट ब्लैंक ब्लैंक, ठीक है। इसको मैं रन करता हूँ, शिफ्ट के साथ एफ टेन प्रेस करेंगे हम यहाँ पे, तो देखिए ये हमारा, इसको ऊपर खिसका लूँ एक बार, इस तरह का पैटर्न हमारा बन के तैयार हो गया था, ठीक है। अब हमने क्या करना है, इन पैटर्न पे स्पेस यूज़ करना है, स्टार यूज़ नहीं करना। आगे जो पैटर्न बनेगा वो हमारा यहाँ पे क्रिएट हो जाए, तो उसके लिए हम यहाँ पे क्या करें, हम स्टार की जगह कर दें स्पेस यूज़। और अब शिफ्ट के साथ एफ टेन करता हूँ, देखो यहाँ पे कुछ दिखाई नहीं देगा क्योंकि स्पेस है वहाँ पे, ठीक है। और फिर हम एक और इनर लूप यहाँ पे यूज़ करेंगे। मैं करता हूँ फिर से फोर जे इन रेंज, और इस रेंज के अंदर हम आई की वैल्यू को एक बढ़ा देंगे। तो यहाँ पे करता हूँ मैं आई प्लस वन, एक हमने आई की वैल्यू को बढ़ा दिया, बस इसको प्रिंट कर देना हमने। सेम टू सेम क्या प्रिंट करना है, अब हमने यहाँ पे स्टार प्रिंट करना है। तो यहाँ पे टाइप करेंगे हम स्टार और वही एंड, बस कर देते हैं हम शिफ्ट के साथ एफ टेन। तो देखिए ये बन गया हमारा लेफ्ट ट्रायंगल। जो राइट ट्रायंगल है यहाँ स्पेस आ रहे हैं, बाकी बाद में इसको ये ट्रायंगल मिल गया तो ये ट्रायंगल प्रिंट करा दिया। अब हमने इसका उल्टा ट्रायंगल बनाना है, इसको पलटना है यानी कि रिवर्स करना है। हमने लेफ्ट डाउन ट्रायंगल बनाना है। तो जब पलटना है, पलटने का नाम आ गया तो इससे एकदम उल्टा कर देंगे। जहाँ पे हमने लिया है आई और एन, तो इसको तो मैं कर देता हूँ आई प्लस वन, और यहाँ पे जो आई प्लस वन किया है इसको कर दें हम I N. तो क्या होगा, जो यहाँ पे पहले फाइव स्पेस मिले थे अब इसको यहाँ पे वन स्पेस मिलेगा, तो ये पाँच स्टार प्रिंट हो जाएंगे। फिर टू का स्पेस मिलेगा, फिर थ्री का, यहाँ से फिर स्पेस ऐसे बढ़ते चले जाएंगे और ये हमारा ट्रायंगल इस प्रकार से प्रिंट हो जाएगा उल्टा। करते हैं शिफ्ट के साथ एफ टेन प्रेस, यहाँ पे देखिए यहाँ पे ये इसका उल्टा प्रिंट हो गया। सिंपल है, थोड़ा सा हमने इसका लॉजिक समझना है बस। अभी यहाँ पे पिरामिड पे आते हैं, देखो पिरामिड को देखिए आराम से। सेम पोजीशन यहाँ भी आपको दो ट्रायंगल नजर आएंगे, एक तो हमारे पास ये ट्रायंगल हो गया और दूसरा हमारे पास यहाँ पे ट्रायंगल हो गया। तो जो हमने यहाँ पे लेफ्ट ट्रायंगल बनाया था वही पोजीशन इसकी आ गई, और जो आधा ट्रायंगल बच गया इधर का, ये वाली हमारी ये वाली पोजीशन आ गई। तो अब समझ गए आपने क्या लिखना है, किस प्रकार लिखना है। तो वापस से हम लिखते हैं, तो सेम पहले वाली पोजीशन लेनी है हमने, तो यहाँ पे तो हम कर देंगे वही एन को, यहाँ पे पहले वाले ट्रायंगल को ब्लैंक रखते हैं, यहाँ पे स्पेस यूज़ करेंगे, और इधर जो I N ऊपर हमने कर दिया तो यहाँ पे एक एक बढ़ना चाहिए, तो हम यहाँ पे आई प्लस वन कर देंगे। प्रिंट हमारा स्टार हो गया। लेकिन अब साथ में हमने उसके साथ एक और ट्रायंगल प्रिंट कराना है पहले वाला, तो हम एक इनर लूप और यूज़ करेंगे। उसके लिए हम फिर से करेंगे फोर जे इन रेंज, और इसके अंदर सेम टू सेम वही डाल देंगे हम रेंज के अंदर आई प्लस वन। तो यहाँ पे कर देता हूँ आई प्लस वन और इसको भी प्रिंट करा देंगे। सेम टू सेम हमने स्टार प्रिंट कराना है, इसमें भी स्टार ही चाहिए ना, तभी तो हमारा पिरामिड बनेगा। तो यहाँ भी मैं कर देता हूँ स्टार।
कोमा करके वही एंड इक्वल टू, बस हो गया। अब देखो ये कोड काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, तो मैं क्या करता हूँ, इस विंडो को ऊपर लेके रख लेता हूँ। यहाँ पे मैं इसको मूव करा लेता हूँ, व्यू मोड इसका फ्लोट करके इसको साइड में रख देते हैं यहाँ पे, ठीक है। अब दोनों हमारे पास कोड भी पूरा नज़र आएगा और ये आउटपुट भी नज़र आएगी। तो यहाँ पे इसको मैं करता हूँ शिफ्ट के साथ एफ टेन। देखिए आगे हमारा पिरामिड, लेकिन इसमें थोड़ा सा डिफरेंस आ रहा है। देखो यहाँ पे एक स्टार से शुरू की बजाय ये दो स्टार से शुरू हो रहा है, यानी कि दोनों ट्रायंगल अलग-अलग बन रहे हैं। हमको ये वाली अगर लाइन रिमूव कर दें हम ये वाली लाइन को, तो ये बढ़िया पे एकदम से अच्छा पिरामिड बनेगा। तो उसके लिए जो हमने सेकंड नंबर पे जो पहला लूप हमारा इससे पहले वाला, इसमें प्लस वन की बजाय हम ओनली आई रख दें, एक हम यहाँ पे इंक्रीज नहीं करें तो हमारा काम चल जाएगा। मैं यहाँ पे करता हूँ इसको शिफ्ट के साथ एफ टेन रन करेंगे तो देखो अब फर्स्ट क्लास हमारा काम चल गया, फर्स्ट क्लास तरीके से हो रहा है। अब आ जाता है इसका रिवर्स। अगर हमने डाउन में पिरा-, पिरामिड बनाना है, उल्टा पिरामिड इसका, तो उल्टा पिरामिड के लिए हम इन लूप को उल्टा कर देंगे। जो हमने पहले आई और एन लिया था, सीधा सीधा आई प्लस वन, और जो हमने ये लिया है यहाँ पे आई प्लस वन, इसको हम कर देंगे I N. उल्टा बन रहा है ना, देख रहे हैं आप, उल्टा बन रहा है हमारा पिरामिड। और यदि यहाँ भी मैं I N करता हूँ और इसको रन करते हैं, हम वापस से चला के देखते हैं, तो देखो उल्टा पिरामिड तो बन गया, लेकिन फिर से वही स्थिति आ गई जो हमारे पास पहले थी। यहाँ पे लास्ट में दो स्टार पे ख़त्म हो रहा है, हमको एक स्टार पे करना था, एक वाली लाइन रिमूव करनी है। तो वहाँ से हमने जो आई प्लस वन था तो हमने प्लस वन को हटा दिया था, लेकिन यहाँ पे तो प्लस वन है ही नहीं। फिर क्या करें, हम यहाँ पे माइनस वन कर देंगे, एक लेस हो जाएगा, राइट। शिफ्ट के साथ एफ टेन प्रेस करते हैं, बिल्कुल सही। इसके बाद देखो डायमंड है ना, डायमंड कैसे बन रहा है, देख पा रहे हैं कैसे बन रहा है। हमने पिरामिड को और रिवर्स पिरामिड को आपस में जोड़ दिया, यानी कि दोनों कोड, मैंने एक कोड यहाँ पे लिख दिया, एक कोड नीचे लिख दिया। लेकिन अगर हम लिखेंगे तो क्या होगा, देखो लिख के देखते हैं। मैं दोनों कोड लिखता हूँ यहाँ पे, वापस हम यहाँ पे चलते हैं और इधर मैं सेम कोड को कॉपी करता हूँ, कंट्रोल सी, और ये उल्टा है, सीधा वाला इससे ऊपर आना चाहिए, तो हम यहाँ पे नीचे आएंगे और यहाँ पे कर देंगे पेस्ट। दोनों कोड हमारे पास अलग-अलग हो गए, इनको अब हमने चेंज कर लेना है पहले वाले तरीके के। पहले हम सीधा पिरामिड यहाँ पे बनाएंगे, तो क्या करेंगे, इधर आई और एन कर देंगे, और उसके लिए हमने यहाँ पे किया था आई प्लस वन, और इधर हमने ओनली आई छोड़ दिया था, राइट। ये क्या था हमने, सेव कर देते हैं और करेंगे इसको रन।
तो यहाँ पे देखो डायमंड हमारे पास बन तो गया, लेकिन यहाँ पे देखो ये दो पिरामिड अलग-अलग नज़र आ रहे हैं ना, हमारे पास ये पिरामिड भी और इसका रिवर्स पिरामिड भी। बीच में ये लाइनें जो डबल लाइनें आ रही है, इनमें से हमने एक लाइन को हटाना है, यानी कि एक टाइम हमने कम चलाना है। कौन से लूप को? पहले वाले लूप को, फर्स्ट लूप को हमने एक कम चलाना है। तो इसको जब एक कम चलाना है तो हम यहाँ पे आएंगे फर्स्ट लूप के अंदर और इसको कर देंगे माइनस वन। बस हो गया काम। सेव कर देंगे और इसको रन करेंगे वापस से, तो यहाँ से एक वो लाइन रिमूव हो गई और फर्स्ट क्लास तरीके का हमारा डायमंड बन गया। लेकिन ये थोड़ा सा लंबा डायमंड है ना, तो क्या करें उसके लिए, हमने इसकी थोड़ी सी विड्थ बढ़ानी है। तो सिंपल सा मैंने बताया था, याद है, यहाँ पे हम करेंगे स्पेस, इधर भी स्पेस करेंगे, इधर भी स्पेस करेंगे और इनके अंदर हम स्पेस डाल देंगे सभी में। ये लीजिए, करते हैं रन। यहाँ पे देखो डायमंड अच्छा तरीका का बन गया, जूम करके देखते हैं, देखो। इसी प्रकार आप इसे उल्टा बना सकते हैं। उल्टा बनाने के लिए यहाँ से तो मैं वापस इसको एनी रहने देता हूँ और इस कंप्लीट इस कोड को मैं यहाँ से करता हूँ कट और इसके ऊपर आके कर देता हूँ मैं यहाँ पे पेस्ट और सेव करके इसको हम रन करेंगे तो यहाँ पे क्या पैटर्न तैयार होगा भाई, सीधा सा ये वाला जो नीचे का जो उल्टा पिरामिड है ये ऊपर चला जाएगा और सीधे वाला पिरामिड नीचे आ जाएगा, तो हमारा सैंड ग्लास बन जाएगा, है ना। देखते हैं हम इसको रन करके, तो यहाँ पे देखिए सैंड ग्लास तैयार हो जाएगा। इसी प्रकार जितने भी पैटर्न हैं जो मैंने यहाँ पे दिखा रखे हैं, बाकी के बिल्कुल सिंपल है। आपने सिर्फ यहाँ पे एक ट्रायंगल तैयार किया, इसका उल्टा ट्रायंगल इधर है, इसका उल्टा इधर है, हमने स्पेस डाला है और इसका स्पेस यहाँ पे डाला है, बटरफ्लाई बन जाएगा। तो ये सारे आप खुद बना के देखिए, बिल्कुल आसान है, सारे पैटर्न बन जाएंगे। तो हमने स्टार pattern program को तो सोल्व कर लिया, तो अब सोल्व करेंगे नेक्स्ट वीडियो में सभी नंबर पैटर्न प्रोग्राम्स को, राइट। I hope video आपको जरूर अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार के अच्छे अच्छे वीडियो देखते रहने के लिए हमारे साथ बने रहें। हमारे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा हम दोस्तों में शेयर करें, में लाइक करें और यदि नए हैं आप हमारे चैनल पे तो हम सब्सक्राइब जरूर कर लें।